Hello everyone, welcome to engineerspoint. हम क्या कहते हैं कि पेट का एग्जाम होते ही आपका सेशन ज़्यादा ज़्यादा आएगा ना, एक दिन में चार पाँच सेशन आपका आने लग रहा है लगभग में, है ना। तो पढ़ाई कैसी चल रही है आप लोगों को, अच्छा लग रहा है आपका RCC और एस्टीमेट पढ़ने में, सर्वे पढ़ने में, बताइएगा ज़रूर, ठीक है। RCC सर्वे बाद में हम कोशिश कर रहे हैं, बस दिक्कत यही है कि थोड़ा मेरे यहाँ नेटवर्क नहीं मिलता। अभी नेटवर्क मिलता तो हम आपका Irrigation भी अपलोड करते थे तुरंत, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, कोशिश कर रहे हैं हम आज या फिर कल से आपका Irrigation का भी वीडियो आने लगेगा, ठीक है। अभी आपका एग्जाम में काफ़ी दिन है, तब तक हो जाएगा सब। और RCC का वीडियो हम बताए थे आने वाला है ना, RCC drawing की वीडियो। RCC तो चल ही रहा है कंटिन्यूसली, RCC चल रहा है, सर्वे चल रहा है, RCC drawing जल्दी आएगा। एक दो चैप्टर हम RCC का ख़त्म करने के बाद डायरेक्ट हम RCC सर ड्राइंग शुरू करेंगे, है ना। बाकी आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके RCC और इस सर्वे कैसा लग रहा है आपको, ठीक है। चलिए आज का क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपका, टोटल स्टेशन सर्वे को रिकॉर्ड किए जाते हैं, यानी टोटल स्टेशन सर्वे को किस में रिकॉर्ड किए जाते हैं। जैसे कि आप चैन सर्वे करते हैं तो चैन सर्वे के लिए एक नोटबुक आता है, उसमें आप रिकॉर्ड करते रहते हैं, है ना, पढ़े होंगे। चैन सर्वे के लिए एक रिकॉर्ड बुक आता है। उसी तरह एक टोटल स्टेशन होता है, टोटल स्टेशन तो हम लोग लेवलिंग करते हैं, है ना। टोटल स्टेशन जैसे थियोडोलाइट अभी आप लोग नहीं देखे होंगे, है ना, सेकेंड ईयर में। तो जो टोटल स्टेशन होता है समझिए थियोडोलाइट का एकदम एक्यूरेसी पार्ट है ना, थियोडोलाइट के सुधरा हुआ रूप क्या होता है आपका टोटल स्टेशन होता है। तो इसको किस में नोट करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक में, है ना। इस प्रेजेंट टाइम में हम टोटल स्टेशन का यूज करते हैं। जैसे आप देखे होंगे रोड पे जो सर्वे करते हैं सब, ऐसा देखते हैं सब ना, ऐसा देखते हैं सब आगे बढ़ते रहते हैं रोड का सर्वे करने में, वो क्या होता है आपका एक टोटल स्टेशन ही होता है, है ना। वो क्या होता है टोटल स्टेशन। तो उसको किस में नोट करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक में। उसको किस में नोट करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक नोटबुक। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, अगला कह रहा है रेंजिंग क्या है, रेंजिंग किसकी प्रक्रिया है। रेंजिंग कह रहा है आपका, रेंजिंग रेंजिंग किसकी प्रक्रिया है, ठीक है। क्या कह रहा है आपका, रेंजिंग किसकी प्रक्रिया है, ए बी सी और डी, है ना। ए क्या बोल रहा है, कहाँ गया, ए कह रहा है आपका एक सीधी रेखा पर मध्यवर्ती बिंदुओं को अंकित करना, एक सीधी रेखा पर, एक सीधी रेखा पर मध्यवर्ती बिंदुओं को, मध्यवर्ती बिंदुओं को, मध्यवर्ती बिंदुओं को अंकित करना, अंकित करना। बी क्या हो जाएगा आपका, अगम्य बिंदुओं के बीच दूरी ज्ञात करना, अगम्य बिंदुओं के बीच, अगम्य बिंदुओं के बीच, बिंदुओं के बीच दूरी ज्ञात करना, दूरी ज्ञात करना। सी क्या हो जाएगा आपका, क्षैतिज दूरी को मापना, क्षैतिज दूरी को मापना, ठीक है। डी क्या हो जाएगा आपका, किसी वस्तु को दो बराबर भागों में बांटना, किसी वस्तु को वस्तु को दो बराबर भागों में बांटना, दो बराबर भागों में बांटना, है ना, दो बराबर भागों में बांटना। करा कि रेंजिंग क्या है, तो आप लोग सब जानते हैं रेंजिंग क्या होता है कि भाई जब एक चैन से ज़्यादा रेंजिंग हम करते कब हैं, जब एक चैन से ज़्यादा मेरा मेजर करना हो। जब एक ही चैन मेजर करना हो तो उसके बीच में सीधा करना ही नहीं, जब एक चैन से ज़्यादा मेजर करना हो तो उसके बीच में मध्यवर्ती बिंदुओं को स्थापित करके एक सीधी रेखा बनाते हैं कि मेरा चैन सीधा जाए। यानी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही है ना, कि दो पॉइंट के बीच में छोटे छोटे पॉइंट को स्थापित करना, मध्यवर्ती बिंदुओं को अंकित करना क्या कहलाता है, रेंजिंग कहलाता है, है ना। जैसे यहाँ से जैसे यहाँ से यहाँ आपको मेजर करना है, ठीक है, यहाँ से यहाँ मेजर करना था, भाई एक ही चैन है रख दीजिए, इसमें सीधा टेढ़ा को कोई जवाब प्रश्न ही नहीं है। लेकिन जब यहाँ से यहाँ मेजर करना पड़ेगा तो आप ऐसे ऐसे भी तो मेजर कर सकते हैं चैन। तो इससे इस एरर से बचने के लिए क्या करते हैं, हम इसके बीच में एक लाइन लगाते हुए एक क्या करते हैं, मध्यवर्ती बिंदु को स्थापित करेंगे। अब इसी के किनारे किनारे यानी इसी पर हम क्या करेंगे, जरीब गिरा के मेजर कर लेंगे, है ना। तो दो पॉइंट के बीच में छोटे छोटे बिंदुओं को स्थापित करना क्या कहलाता है आपका, रेंजिंग कहलाता है। रेंजिंग राड की लंबाई कितनी होती है, दो से तीन मीटर, है ना। रेंजिंग राड दो से तीन मीटर, काला सफ़ेद या फिर सफ़ेद लाल बीस बीस सेंटीमीटर के पट्टी में कलर किया रहता है ना। अगम्य बिंदुओं को बीच की दूरी ज्ञात करना कोई मतलब नहीं है। जैसे कि हम लोग डायरेक्ट रेंजिंग, रेंजिंग कितने प्रकार से कहते हैं, रेंजिंग आया तो पहले समझ लीजिए रेंजिंग कितने प्रकार से होते हैं, दो प्रकार से। एक होता है आपका डायरेक्ट रेंजिंग, क्या होता है आपका डायरेक्ट रेंजिंग, एक होता है आपका इनडायरेक्ट रेंजिंग, इनडायरेक्ट रेंजिंग। अब डायरेक्ट रेंजिंग कहाँ करते हैं, जहाँ दो बिंदु दिखाई दें, है ना। जब दो बिंदु परस्पर आपस में दिखाई देते हैं वहाँ क्या करते हैं हम लोग, डायरेक्ट रेंजिंग करते हैं। और जहाँ दो बिंदु परस्पर दिखाई न दे वहाँ क्या करते हैं हम लोग, इनडायरेक्ट रेंजिंग करते हैं। क्या करते हैं, इनडायरेक्ट रेंजिंग करते हैं। डायरेक्ट रेंजिंग में मिनिमम कितने रेंजिंग राड चाहिए, तीन, जबकि इनडायरेक्ट रेंजिंग में मिनिमम कितने रेंजिंग राड चाहिए, चार, है ना। कितने चाहिए, चार चाहिए। अब समझिएगा, जैसे कि बीच में एक पहाड़ी आ गया, बीच में एक पहाड़ी आ गया तो, या फिर सिंपल समझिए बीच में एक भवन आ गया, यानी आप सर्वे कर रहे थे, बीच में एक भवन आ गया, तो ये भवन किस किस में बाधा देगा, रेंजिंग में बाधा देगा या फिर चैनिंग में बाधा देगा। तो क्या होता है आपका जो बिल्डिंग होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रख लीजिएगा। जो बिल्डिंग होता है ना वो चैनिंग में भी बाधा देता है और रेंजिंग में भी बाधा देता है। जो बिल्डिंग होता है वो चैनिंग में भी बाधा देगा और रेंजिंग में बाधा देगा। जबकि जो तालाब आ जाएगा, तालाब किस में बाधा देगा, तालाब सिर्फ चैनिंग में बाधा देगा, तालाब रेंजिंग में बाधा नहीं देगा। नदी सिर्फ चैनिंग में बाधा देगा, नदी रेंजिंग में बाधा नहीं देगा। लेकिन जो पहाड़ आ जाएगा वो आपका रेंजिंग और चैनिंग दोनों में बाधा देगा, है ना। इस तरह आपको क्या रखना है, याद रखना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब, बाधा किसमें कौन देगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डायरेक्ट रेंजिंग तभी संभव है जब अंत स्टेशन, देखिए वही क्वेश्चन अभी डायरेक्ट आ गया है, डायरेक्ट रेंजिंग, डायरेक्ट रेंजिंग तभी संभव है, डायरेक्ट रेंजिंग तभी संभव है जब, जब अंत स्टेशन, अंत स्टेशन, जब अंत station A B C D, पहला है 100 मीटर से कम हो, 100 मीटर से कम हो, ठीक है। बी क्या कर रहा है आपका, परस्पर निकट हो, परस्पर निकट हो, निकट हो। सी क्या कर रहा है, परस्पर देखे जाने योग्य दूरी पर हो, परस्पर देखे जाने योग्य दूरी पर हो, है ना। और डी क्या कर रहा है, ऑल ऑफ एबव, यानी सभी जगह हम, हम डायरेक्ट रेंजिंग कर सकते हैं। जो तीनों लिखे हैं इन तीनों जगह पर हम डायरेक्ट रेंजिंग कर सकते हैं। बताइए आंसर क्या होगा, तो, तो कमिंग का डाल लें, बताइए क्या होगा आंसर। तो भाई अगर मान लीजिए दोनों पॉइंट एकदम नज़दीक है, है ना, डी होगा। बताइए, मान लेते हैं कि दोनों पॉइंट 100 मीटर से कम दूरी पे है, मान लेते हैं, तो 100 मीटर के कम दूरी पर क्या जानते हैं कि उसके बीच में घर नहीं आएगा या फिर उसके बीच में पहाड़ी नहीं आएगी, है ना। कितना ही मीटर होगा पहाड़ी घर या फिर कुछ भी आ जाएगा तो रेंजिंग में दिक्कत होगा, डायरेक्ट रेंजिंग हम नहीं कर पाएंगे, है ना। 100 मीटर के बीच में तालाब ही आ गया, नदी ही, नदी तो भाई 100 मीटर से लंबा होगा, 100 मीटर के बीच में कुछ भी आ जाए तो वो बांधा दे सकता है, तो 100 मीटर से लेना देना नहीं है। यहाँ से यहाँ 100 मीटर है तो इसके बीच में कुछ भी आ जाएगा तो डायरेक्ट दिखाई नहीं देगा, तो डायरेक्ट रेंजिंग। परस्पर नज़दीक है, नज़दीक कितना नज़दीक है इससे थोड़ी मतलब है, तो दो पॉइंट बगल बगल में हो, बीच में रूम आ जाए, बिल्डिंग आ जाए किसी का, तभी रेंजिंग थोड़ी हो पाएगा, है ना, ये बाधा डाल देगा। क्या होगा आपका, बस ऑप्शन नंबर सी होगा, जो हम पीछे बताए थे अभी कि जब डायरेक्ट रेंजिंग हम तभी करते हैं जब दोनों पॉइंट एक दूसरे से दिखाई दे रहे हों। डायरेक्ट रेंजिंग में कम से कम कितने रेंजिंग रॉड चाहिए, 3, है ना। इनडायरेक्ट में कितने चाहिए, 4। इनडायरेक्ट रेंजिंग कैसे कहते हैं, जब परस्पर दो बिंदु एक दूसरे से दिखाई न दे या फिर वहाँ पहुँचना संभव न हो, है ना। जैसे तालाब आ गया, तालाब में तो दिखाई देगा, है ना, लेकिन यहाँ बीच में पहुँच नहीं पाएंगे हम, है ना। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इनडायरेक्ट रेंजिंग करते हैं, सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है, और आप लोग Telegram ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, है ना, क्योंकि Telegram में जितने लोग हैं थर्ड ईयर के थे उतने हैं। आप लोग Telegram को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, अबाउट सेक्शन में चले जाइए, Telegram का लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिए। और मेरा Twitter और Instagram है उसको फॉलो करिए। आइए कुछ बातें वगैरह किया जाए, है ना, बस पढ़ा ही जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है हाँ, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है एक सर्वेक्षक एक प्रोजेक्ट के सर्वेक्षण के दौरान, कह रहा है एक सर्वेक्षक प्रोजेक्ट के सर्वेक्षण के दौरान, सर्वेक्षण के दौरान, एक सर्वेक्षक प्रोजेक्ट के सर्वेक्षण के दौरान एक गलती करता है जो कि उसके, एक गलती करता है, एक गलती करता है, करता है जो कि, जो कि उसके, जो कि उसके, उसके बुद्धिमत्ता एवं परखने पर निर्भर करता है, उसके बुद्धिमत्ता व परखने पर निर्भर करता है, निर्भर करता है, है ना, बुद्धिमत्ता और परखने पर निर्भर करता है। इस प्रकार की त्रुटि को कहते हैं, इस प्रकार की त्रुटि को, त्रुटि को कहते हैं, क्या कहते हैं? ए बी सी डी। क्या हो जाएगा आपका? ब्लंडर यानी भारी भूल, छोटा मोटा भूल नहीं है, भारी भूल। या फिर कहेगा रैंडम एरर, रैंडम एरर, या फिर क्या हो जाए सिस्टमेटिक एरर, सिस्टमेटिक एरर, या फिर हो जाएगा आपका कांस्टेंट एरर, कांस्टेंट एरर। बताइए क्या होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा, क्या हो जाएगा आपका? ये आपका हो जाएगा रैंडम एरर। जैसे कि मान लीजिए,
चलो जल्दी तैयार हो।
चलिए ठीक है, क्वेश्चन क्या कर रहा है आपका कि भाई जैसे कि एक आदमी बोला कि एक सौ उनहत्तर, वो बोला एक सौ उनहत्तर, आप लिख दिए एक सौ उनहत्तर, वो बोला एक सौ अड़सठ, आप लिख दिए एक सौ अड़सठ, कुछ भी है ना, तो ये सब जो गलती होंगी वो क्या हो जाएगा आपका रैंडम एरर। ठीक है, तो अभी हमको कहीं जाना पड़ा है तो आज के लेक्चर बस छोटा ही रहेगा, ठीक है।